आपका बाई शुवम आ चुका है का और नय व्लॉग के साथ में तो आज की जर्णी होने वाली है लखनव से आगरा की और आज हम ट्रवेल करेंगे इंडिया के लॉंगेस्ट एक्सप्रेस वेपर भी आज की जर्णी होगी लगभग 300 किलोमेटर की और आप भी हमारे साथ डि दिखाऊंगा कैसा एक्सप्रेस वे और रास्ते में जो चीजे पढ़ेंगी उसको भी मैं दिखाऊंगा और जहां पर रुकूंगा उसका मैं व्लॉग करूंगा तो यह व्लॉग की शुरुवात हो चुकी है और अभी हम लोग घर से निकले थे अंधेरा था तब इस हैं और एक अपाचे है दूसरी दूसरी एवेंजेट 220 है तो उससे ट्रेवल करेंगे तो चलिए मौसम काफी ठंडा है और सुबह सुबह चलाने में वाइक बहुत ठंड लग रही है तो अभी निकलते हैं और आप इंजॉय करेंगे व्लॉग को तो गाइस फोटो शेशन हो चुका है हम लोगों ने अच्छी खासी फोटो खीच ली काफी टाइम हो गया और अब हम निकलते हैं आगरा की ओर तो यह हैं इंडिया का लॉंगेस्ट एक्सप्रेस वे और बहुत ही शांदार एक्सप्रेस वे बनाया हुआ है एक बार सारे गेर डालो फिर आपको ब्रेक नहीं लगानी है और अभी हम लोग टोल भी दिये हैं इसका टोल से यार टोल तो गलत चीज है वैसे बाइकर्स को टोल नहीं देना चाहिए बड़ी गाडिया है उनका टोल पड़ता तो ठीक है लेकिन अगर बाइकर्स का भी टोल पड़े तो यार बुरा होता है मुझे तो यहीं लगता है 240 रुपए टोल पड़ा है दो भाइके हैं अपने पास में दोनों का 480 रुपए हो गया आज आगरा का प्लान है कल का नहीं पता क्या होगा क्या नहीं लेकिन आज का है कि आज हम लोग आगरा रुखेंगे इस पर स्पीड लिमिट भी है और अभी हाली में मैंने न्यूस पड़ी थी एक बंदा कार लेके जा रहा था वो चार मिनिट कुछ सेकेंड पहले पहुंचा था तो उसको 4000 रुपए का चालान देना पड़ जाता तो यह चीज है कि मचना पड़ता है इस सब चीजों से भी हम तो कहेंगे यार जर्नी सेफ करो अगर रोड अच्छी है तो आपके टाइम आपका बचेगा बहुत ही ठंड लग रही है सुपर सुपर तो मुझे यह कंट्रोल जब खो बैठते है तो यही होता है दूर दूर तक कुछ नहीं है बस आप खिसते जाओ खिसते जाओ लेकिन एक लिमिट में चलाना भी है और दूसरी चीज़ा है इस पर धान भी बहुत देना पड़ता है कैमरे लगे हुए है तो उपर सेंसर लगे हुए थे उपर जो है स्पीड का था उसमें बता रहा है कि आपकी स्पीड कितनी है कि आपकी स्पीज़ा है एक चीज़ अच्छी है कि डोल पड़ जाता है लेकिन रोड अच्छी मिल जाती है तो जिसकी वजह से हमारे वाइक के टायर या हमारे वेहकल है उसके टायर भी बचे रहते हैं और दूसरी चीज है कि हमारा टाइम भी बसता है और फ्यूल भी कम खडश होता है तो ये चीज अच्छी है और लगाता है डेवलमेंट होना चाहिए ऐसे एक्सप्रस वे पूरे इंडिया में बनने चाहिए मुझे ये लगता है और यार बिना टोल गया तो कुछ हो नहीं सकत तो आगे रोयलिंग फिल्ड की ख्लासिक 350 baby कि भाई सब के पास रहाज के पास हलमेट नहीं ये एक्सप्रेस वेपर उस एक्सेफटी से मतलब नहीं चल रहे हैं पर फूट कोड भी है और पैटोल पंप भी है तो जिनको रुखना है वो रुख सकते हैं अभी हम लोग तो निकले हुए हैं अभी रुखेंगे भी नहीं क्योंकि फ्यूल जो है पूरा फूल है हाँ एक टाइम मुझे याद है कि जब हम लोग आये थे नया नया यह चालू तो क्या हुआ था कि पैटोल के लिए हम लोगों को काफी उतर के नीचे जाना पड़ा था और काफी हम लोग सर्च कर रहे थे कि कहां पर क्या है क्या नहीं है तो पैटोल पंप के लिए हम लोगों काफी मसकत करनी पड़ी थी और हम लोगों काफी नीचे जाना पड़ा था खैर चालू हो गया एक्सप्रेस वे पे पेट्रोल पंप और ढाबा बहुत फंजब गवर्मेंट के लिए कि बहुत जल्दी ऐसा काम किया उन्होंने वाई ये ऐन्डिया का longest एक्सप्रेस वे है और मैं तो यही कहूँगा कि यार ये ऐसे एक्सप्रेस वे पूरे इंडिया में बनने चाहिए और जहां बने हैं वो लोग तो अच्छी राइड करी रहे होंगे उनको मज़ा आती होगी ऐसे एक्सप्रेस वे पर चलाने पर मुझे तो बहुत मज़ा आ रही है पैसा वसूल है पूरा लेकिन हम बॉलकुल नॉर्माल स्पीड में चला रहे हैं बहुत ज्यादा नहीं 90 और 100 के बीच में ही चला रहे हैं उससे ज्यादा हम लोग नहीं चला रहे हैं अच्छा है यार बिग थम्जाफ और गॉवर्मेंट बढ़या काम किया है और ऐसे एक्सप्रेस में बनने चाहिए यह मेरे लेट साइट पर जो है वो गंगा नदी है यह देख रहे हैं और सच कहा है ना की रोड तो बहुत अच्छी है लेकिन बस वही है कि यार चलाते चलाते बना बोर हो जाओ और कुछ नहीं है सिर्फ रोड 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 और कुछ भी नहीं है यह जब राद में यह वह साइड में पूरा गास लगाया हुआ है तो यह ने लेट साइट पर है यहां पर प्रेक पॉइंट है तो यहां रुकेंगे और दिखुझा को पेट्रॉल भी फिल कराना है और कुछ हम लोग नास्ता वगयरा भी करेंगे तो देखते हैं भाई रुकते हैं यहां पर तो अभी क्या है कि हम लोग रुके हुई एक्सप्रेस वे पर पड़ भी डलाना था और अब प्रुभे सुबए ऐसे निकले है तो कुछ नस्ता भी नहीं किये थे चाय भी नहीं पे तो अभी क्या है कि अब इस मेध आखे बने रही है और इदर चाय है यह चला है आई सहाब मैं क्या है चाय पीके देखिया अलब ऐसी तो इस्टेशन पर चाय ली मिलती है वाई पराठे आ चुके हैं और उसके बाद हम निकलते हैं क्योंकि चाय तो बहुत मिली है बेकार हम लोगों को और अनुच भाई अपने साइस की चीज घा रह रहा है छोले बटोष्ट हम भी टेस्ट करते है कैसा है persons पार्ते ही ठीकCH है ठालती है भाई अध। वयह फट बढ़ में भीया थाच्वा के आर आण निकलते हैं फिल आफ के लगश का जो फिलब कराते हैं कि क्या भाई पड़ी दिखानी पड़ेगी क्या तिकार बाग के लिए उसके वो दूसरी लेन में लड़का वैसे वो फेटिंगर के रखनी चाहिए ना अच्छा तो आगरा के लिए हमें लेना होगा लेफ्ट और डेली के लिए सीधे तो हमारी यहां से एक्सप्रेस वे की जर्णी होती है खतम और हम मुड़ते हैं आगरा की ओर और अब चलते हैं अपने होटल की ओर देखते हैं कि कौन सा होटल हमें मिलता है क्योंकि अभी ऑनलाइन हमने होटल नहीं बुक किया है तो दोस्तों यहां बाइक कर दी है पार्क और यह है सामने हमारा जॉस्टल अच्छी प्रॉपर हम लोगों ने रूम ले लिया है और अभी क्या है कि यह देखे वहां पर इनको आना था कैमरे पर लेकिन यह अपना चेरा साफ कर रहे हैं और यह देखो मतलब आलसी आदमी है सबसे आलसी और दूसरा वर्ट निकमा नहीं मूल सकता मैं ठीक है लेकिन जो है यह आते ही यहा आपको यह व्लोग पसंद आया होगा अगर यह व्लोग पसंद आया हो तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें व्लोग देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद